अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yakrit Plihari Loha के बारे में। इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Yakrit Plihari Loha है इसको बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, लेकिन मेन जो है baidyanth इसको बनाती है। इसके अलावा जो है ayurveda हो गया, unjha हो गया, ये कंपनियां भी इसको बनाती हैं। तो आप चाहें तो किसी भी कंपनी का ले सकते हो। अब इसको खरीदना कहाँ से, तो देखिए जो भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आपको ये ईजिली मिल जाएगी मेडिसिन, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी घर बैठे बैठे मंगा सकते हो, वो भी डिस्काउंट के साथ। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसके बारे में देख भी सकते हो और इसको खरीद भी सकते हो। अब देखिए, ये जो है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है और कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है। अब देखिए, ये जो Yakrit Plihari Loha है ना, इसकी टैबलेट भी आती है और चूरन भी आता है, तो आप कुछ भी ले सकते हो, दोनों के ही फ़ायदे सेम होते हैं। अब हम बात करें इंग्रेडिएंट के बारे में, तो देखिए इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि लोह भस्म, शुद्ध गंधक, शुद्ध पारद, अबरक भस्म, ताम्र भस्म, शुद्ध शिलाजीत, इस प्रकार से और भी इंग्रेडिएंट हैं जिससे ये जो है Yakrit Plihari Loha बनाई गई है। अब हम बात करते हैं फ़ायदे के बारे में। तो देखिए, अगर आप ये लेते हो तो ये जो है आपके liver के लिए काफ़ी अच्छी है। आपके liver के लिए, speen के लिए, या फिर इनलार्ज हो गया है speen तो उसमें आप ले सकते हो इसको। अब देखिए, अगर आपके liver में प्रॉब्लम हो जाएगी ना, तो आपको बार बार पीलिया होगा या S G O T, S G P T जो होता है वो बढ़ा हुआ आएगा। इसके अलावा जो है बिलीरुबिन जो है बढ़ जाता है, जिसमें कि हमको पीलिया जॉन्डिस हो जाता है। अब आपको जो है एक ब्लड टेस्ट कराना होता है, उसमें बिलीरुबिन का पता लग जाता है। और इसके अलावा अगर आपका फैटी liver है तो उस कंडीशन में भी आप इसको ले सकते हो, आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा ये जो है एनीमिया से भी बचाती है मेडिसिन, आपको खून की कमी नहीं होने देती है। या फिर आपको अल्सर है या फिर गॉल ब्लेडर में कोई प्रॉब्लम है या गॉल ब्लेडर डिसऑर्डर है तो उसमें भी ये फ़ायदा करती है मेडिसिन। अब इसके अलावा डिस्पेप्सिया हो गया या फिर डाइजेशन हो गया, अगर आपका डाइजेशन सही नहीं रहता है, खाना सही तरीके से नहीं पचता है, तो उसमें भी जो है फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा ये जो है कुछ हद तक आपकी भूख भी बढ़ाती है और या फिर आपको उल्टी होती है। अब मान लीजिए आपने कुछ भी उल्टा सीधा नहीं खाया या फिर कुछ खाया नहीं है लेकिन उसके बाद भी आपको उल्टी हो रही है, तो कहीं ना कहीं आपके liver में प्रॉब्लम है, तो इस कारण भी उल्टी होती है। और liver और speen फंक्शन के लिए काफ़ी अच्छी होती है, या फिर मैं बोलूँ कि ये liver का टॉनिक भी है, ऐसा हम बोल सकते हैं।
तो देखिए इसके जो मेन मेन फायदे थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे इसको लेना होता है। तो देखिए एक से दो टैबलेट आपको एक बार में लेना होता है और आप इसको एक दिन में दो बार तक मैक्सिमम ले सकते हो। जैसे कि दो टैबलेट आपने सुबह ले ली, दो टैबलेट आपने शाम को ले ली। लेकिन अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को लेना है। और इसको जो कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा, कुछ भी खाने के आधे घंटे बाद लें और सिंपल पानी के साथ आप इसको ले सकते हो। अब देखिए मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो इन दोनों को जो है नहीं देना है, और देना भी है तो डॉक्टर की सलाह से। अब हम बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। तो देखिए इस Yakrit Plihari Loha के कोई भी साइड इफेक्ट वैसे तो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ पेट में प्रॉब्लम लगती है या फिर इसको लेने के बाद दस्त टाइप के लगने लगते हैं, ऐसा कुछ भी होता है तो आप इस मेडिसिन को लेना बंद कर सकते हैं और चाहें तो डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब देखिए इधर पहले से कोई अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं, जैसे कि कोई एलोपैथी, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक से दो घंटे का कम से कम डिफरेंस होना चाहिए कोई भी मेडिसिन अगर आप लेते हो तो। आप कब तक लेना है तो डिपेंड करता है कि आपको क्या बीमारी है, कितनी बड़ी समस्या है। हालांकि आप इसको एक से तीन महीने लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए। अब जो है रिजल्ट के बारे में बात करें, कब तक रिजल्ट मिलेगा अगर आप इसको लेते हो तो, तो देखिए एक महीने आप इसको लेकर देखिए, एक महीने आप जैसे लोगे ना तो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप Yakrit Plihari Loha लेते हो तो देखिए आपको अल्कोहल नहीं लेना है, जंक फूड, फास्ट फूड ये सब नहीं खाना है, और ज़्यादा ऑयली खाना, मैदे से बनी चीज़ें, मीठा खाना, ये सब नहीं खाना है। ये सब आपके हेल्थ के लिए, liver के लिए बेकार होता है। इसके अलावा पानी पीते हैं तो पानी भी देखिए कहीं जो है वो कंटामिनेटेड तो नहीं है, मतलब बाहर का खाना पीना भी आप ना करें तो बेहतर रहेगा। इसके अलावा आप फाइबर वाला खाना खाइए, सलाद खाइए, फ्रूट्स खाइए। अब देखिए अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो फ्रूट्स को ना लें या फ्रूट्स का जो जूस होता है वो ना लें तो बेहतर रहेगा। इसके अलावा पानी भी पर्याप्त पीजिए, कई लोग बहुत कम पानी पीते हैं तो उससे भी काफ़ी समस्या होती है। और आप जो है हल्की फुल्की एक्सरसाइज करते रहिए, और अगर आपको टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं। और अगर आपका मोटापा है, ज़्यादा वजन ज़्यादा है तो उसको भी कंट्रोल करिए। तो ये मेरी कुछ एडवाइस थी, अगर आप फॉलो करोगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा इस Yakrit Pilhari Loha मेडिसिन का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है, और अभी कोई डाउट इस मेडिसिन को लेकर तो कमेंट द्वारा मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.